हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम देखेंगे Terrakion Master League में। तो टेराकियन के पास हैं डबल किक और सीक्रेट स्वॉर्ड जैसे मूव जो डीएलगा को सुपर इफेक्टिव डैमेज देते हैं। ये बैटल्स की हैं द ब्लैक लूफी 92 ने। बैटल्स बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है और इसके साथ हम पॉजिटिव, हमें पॉजिटिव सेट मिले तो चलिए चलते हैं बैटल्स की तरफ, जिसमें है फर्स्ट बैटल, जिसमें है, थोड़ा मैं इसको स्पीड अप कर दूँ, ओके स्पीड अप है। तो पहली बैटल थोड़ा सा मुझे खुद से स्किप करना पड़ेगा। पहली बैटल जिसमें है रेशिराम वर्सेस गिराटीना। बहुत बहुत ही अच्छा मैचअप है हमारे लिए। अपोनेंट ने स्विच कर लिया मेल मेडल में, यहाँ पर हम शील्ड कर लेंगे इस मूव को। मेल मेडल थोड़ा हमारी टीम के लिए प्रॉब्लम है क्योंकि हमारे जेशन पर प्लेयर ऑफ और वाइल्ड चार्ज है, क्लोज कॉम्बैट नहीं है। और उसके बाद हमारा टेराकियन हम स्विच कर सकते हैं यहाँ पर, लेकिन यहाँ पर super power super effective damage देंगे। लेकिन अपोनेंट ने थ्रो किया rock slide, rock slide bait, सोचा कि हम डर जाएंगे और शील्ड कर लेंगे, और दोबारा बेट कर दी। तो यहाँ पर हम थ्रो कर सकते हैं सेक्रेड स्वॉर्ड और ये वन शॉट कर देगा मेल मेटल को, और अपोनेंट ले आया गिरेटिना। हम थ्रो करेंगे रॉक स्लाइड और ये न्यूट्रल डैमेज देता है। तीन रॉक स्लाइड चाहिए इसको केओ करने के लिए, और अगर गिरेटिना एनर्जी थ्रो ना करे तो हम एक और रॉक स्लाइड तक पहुंच सकते हैं। इसी वजह से अपोनेंट ने मूव थ्रो कर दिया। इसके हम जाने देंगे इस मूव को और उसके बाद हम ला सकते हैं अपना रेशिरैम और फार्म कर लेंगे इस गिरेटिना को। यहाँ पर हम लेट गो कर देंगे ये मूव, क्योंकि ये मूव केओ नहीं करता है हमारे रेशिरैम को। अपोनेंट ने स्विच कर लिया जेशन में, हम थ्रो करेंगे एक फ्यूजन फ्लेयर, जिससे हम अपने जेशन के लिए ये मैचअप थोड़ा आसान कर दें। अपोनेंट ने शील्ड कर लिया और अब हम यहाँ पर लेट गो कर, कर सकते हैं इस मूव को। हमारा जेशन अभी डीबफ नहीं है तो ये मूव्स ज़्यादा डैमेज नहीं देंगे। हम थ्रो करेंगे प्लेयर ऑफ और इसके बाद एक और प्लेयर ऑफ केओ कर देगा इस जेशन को। वैसे हम शील्ड फार्म डाउन भी कर सकते हैं, लेकिन हम लेट गो कर देंगे इस मूव को और उसके बाद हम फार्म कर लेंगे अपने रेशिरैम से। फार्म शील्ड कर लेंगे इस मूव को और, और फार्म कर लेंगे इस जेशन को और उसके बाद फार्म कर लेंगे इस गिरेटिना को। तो जी जी टू the opponent, बहुत ही अच्छा मैचअप था। थ्रो कर सकते हैं फ्यूजन फ्लेयर और ये क्यों कर देगा इस मूव को, इस पोकेमॉन को। जी जी टू the opponent. चलिए चलते हैं नेक्स्ट बैटल की तरफ, जिसमें है जिसमें है रेशिरैम वर्सेस हो हो ओ। ये हमारे लिए अच्छा मैचअप था। अपोनेंट ने इसी वजह से स्विच कर लिया अपने जेशन में, तो हम पिछली बार की तरह थ्रो करेंगे फ्यूजन फ्लेयर और फिर स्विच कर लेंगे अपने जेशन में। लेकिन यहाँ पर ब्लैक लूफी ने कैच कर लिया मूव। यहाँ पर ये प्लेयर ऑफ हो सकता है, ज़्यादा चांसेस हैं, और वाइल्ड चार्ज नहीं था। वैसे वैसे रीज़न ये था कि नॉर्मली रेशिरैम पे प्लेयर्स थ्रो करते हैं क्लोज कॉम्बैट, तो यहाँ पर कै, वो कैच करने की कोशिश की की थी, लेकिन अपोनेंट ने प्लेयर ऑफ ही थ्रो किया। हम थ्रो कर सकते हैं अपना प्लेयर ऑफ और हम के हो जाएंगे मूव से, हम ले आएंगे अपना रेशिरम और फार्म कर लेंगे इस रेशियन को। शील्ड करना पड़ेगा ये मूव क्योंकि ये बहुत डिसेंट डैमेज दे रहा था क्लोज कॉम्बैट। और देखते हैं अपोनेंट क्या लाता है। अपोनेंट ले आया डीएल का, हम ले आएंगे अपना टेराकियन और अपोनेंट ले आया हो ओ। तो हमारा टेराकियन अपोनेंट की टीम को कोर ब्रेक कर रहा है। हम थ्रो करेंगे ये रॉक स्लाइड और अपोनेंट ने शील्ड कर दिया। हम हमें भी शील्ड करना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पर brave word super effective dam neutral damage देता है और वन शॉट कर देगा हमारे टेराकियन को। हम थ्रो करेंगे एक और रॉक स्लाइड, ये केओ कर देना चाहिए, इस केओ कर दिया इस हो ओ को। हम थ्रो करेंगे डबल के सेक्रेड सोर्स और इसे ले आएंगे रेशिराम के ड्रैगन ब्लड डैमेज में। और सेक्रेड स्वॉर्ड ने बहुत ही ज़्यादा डैमेज कर दिया और यहाँ पर हमारा जा सकता चला गया Terrakion उससे आयरन हेड से। और अब हम थ्रो कर सकते हैं स्टोनेज केओ करने के लिए डीएल का को। जी जी टू the opponent. चलिए चलते हैं नेक्स्ट बैटल की तरफ जिसमें है, एक मिनट मैं इसकी, चलो सही है। और नेक्स्ट बैटल जिसमें है रेशिराम वर्सेस डीएल का। ये हमारे लिए बेकार मैचअप है, इसी वजह से हम स्विच कर लेंगे जेशन में बाद में। और अपोनेंट ले आया कायोगर। यहाँ पर हमारे पास वाइल्ड चार्ज है जो हमारे लिए अच्छी सिचुएशन है क्योंकि इस वाइल्ड चार्ज का मतलब है हम इस मैचअप को जीत सकते हैं अगर कायोगर नो शील्ड करे। हम शील्ड कर लेंगे इस मूव को, लगता तो है कि हम शील्ड कर लेंगे इस मूव को और उसके बाद हम फार्म कर, कर देंगे इस कायोगर को। कायोगर एक और सर्फ तक पहुंच जाता है और क्योंकि हम शील्ड यूज़ नहीं करना चाहते एक और, इसी वजह से हमने मूव थ्रो कर दिया। अपोनेंट ले आया गिरेटिना, हम थ्रो करेंगे ये प्लेयर ऑफ और ये प्लेयर ऑफ बहुत ही ज़्यादा डैमेज दे देगा। इसके बाद हम रेशिराम से फार्म कर सकते हैं इस गिरेटिना को। ये वाला गिरेटिना की फॉर्म थोड़ी रफ है हमारे लिए क्योंकि ड्रैगन क्लॉ यहाँ पर सुपर इफेक्टिव डैमेज देता है। अपोनेंट ने स्विच कर लिया डीएल का में, हम थ्रो करेंगे सेक्रेड स्वॉर्ड्स और कोशिश करेंगे कि अपोनेंट एक या दो नो शील्ड कर दे जिससे हम ईजिली फार्म कर ले अपने रेशिराम से। लेकिन मैच अब बहुत ही ज़्यादा रफ लग रहा है क्योंकि अपोनेंट के पास दो शील्ड का एडवांटेज है। हम थ्रो करेंगे एक और सेक्रेड स्वॉर्ड और अपोनेंट अगले सेक्रेड स्वॉर्ड तक पहुंचने नहीं देगा। और इसके बाद हम ले आएंगे अपना रेशिराम और कोशिश करेंगे कि इस डियाल्गा को फार्म कर ले, थ्रो कर पाएँ एक स्टोन एज और अपोनेंट ने सरेंडर कर दिया। जी जी बहुत ही अच्छा मैच था, मैच अब था, बहुत ही टेंस बैटल थी। अपोनेंट जीत सकता था मैच को लेकिन अपोनेंट ने सरेंडर कर दिया। चलिए चलते हैं नेक्स्ट बैटल की तरफ। मैं हर बार भूल जाता हूँ कि मुझे थोड़ा सा स्किप करना है। ओके, नेक्स्ट बैटल जिसमें है रेशिराम वर्सेस डीएल का। तो यहाँ पर अपोनेंट ने स्विच, हमने स्विच कर लिया अपने जेशन में और अपोनेंट लिया है म्यूटू। ये मैचअप हमारे लिए रफ है क्योंकि म्यूटू हमारे जेशन को हराता है। साइड दो साइड स्ट्राइक लगते हैं म्यूटू को जेशन को केओ करने के लिए, लेकिन म्यूटू आउट पेस करता है बेसिकली अपने मूव्स तक। तो यहाँ पर हम शील्ड कर लेंगे इस मूव को। अपोनेंट ने थ्रो किया साइड स्ट्राइक और अब हम थ्रो करेंगे वाइल्ड चार्ज क्योंकि हम फार्म नहीं कर सकते इस म्यूटू को, वरना म्यूटू एक और साइड स्ट्राइक तक पहुँच जाएगा, जो कि आप देख सकते हो पहुँच गया। बहुत ही अच्छी काउंटिंग द ब्लैक लूफी की तरफ से, बिल्कुल ऑलमोस्ट पहले ही चौथे साइको कट पे थ्रो किया। हम थ्रो करेंगे एक और प्लेयर ऑफ अपोनेंट अपोनेंट के डीएल का पे हमने दो हम दो शील्ड डाउन हो चुके हैं और अब हम कोशिश करते कि हम Terrakion से फार्म कर सकते आ, करें डीएल का को, लेकिन अपोनेंट ने स्विच कर लिया कायोगर में। हम थ्रो करेंगे सेको सेक्रेड स्वॉर्ड कायोगर पर, जिससे हमारी स्विच क्लॉक वापस आ जाए और हम स्विच कर पाएँ अपने रेशन में। अपोनेंट ने स्विच किया, सर्फ न्यूट्रल डैमेज दिया और हमें थ्रो करना पड़ेगा ये फ्यूजन फ्लेयर, क्योंकि यहाँ पर कायोगर अपने एक और सर्फ तक पहुँच चुका है। अपोनेंट ने नो शील्ड कर दिया और जाने दिया अपने कायोगर को, और हम फार्म नहीं कर सकते इस डीएल को क्योंकि डीएल का मूव तक पहुँच गया। Draco Meteor GG's to the opponent. Opponent dominance दिखा रहा था कि तुम्हारा कोई भी चांस नहीं था जीतने का ड्रेको मीटियोर के तौर पर, वरना आयरन हेड भी थ्रो कर सकता था, वो भी क्यों कर देता। नेक्स्ट बैटल, और दोबारा स्क्रिप्ट, नेक्स्ट बैटल जिसमें है रेशिरैम वर्सेस डीएल का बैड लीड। बहुत ही बैड लीड मिल रही है इस टीम के साथ, लेकिन फिर भी हम डिसेंट पॉजिटिव जाएंगे क्योंकि मैंने बताया था पॉजिटिव गए। तो यहाँ पर हमने स्विच कर लिया अपने जेशन में। अपोनेंट स्विच नहीं करता है, इसका मतलब है कि अपोनेंट की बैकलाइन थोड़ी सी वीक है या आंसर्स नहीं थे हमारे जेशियन के, जो कि दिख ही रहा है। अपोनेंट ले आया जेशियन और यहाँ पर हम थ्रो करेंगे वाइल्ड चार्ज। अपोनेंट ने सी एम पी टाई करवा दिया और जीत भी गया, तो इस वजह से हम let go कर देंगे इस मूव को, ले आएंगे अपना रेशिरैम और कोशिश करेंगे कि फार्म कर पाए, लेकिन रेशिरैम मूव तक पहुंच जाता है, इसी वजह से थ्रो करेंगे फ्यूजन फ्लेयर, क्यों कर दिया जेशियन को और अपोनेंट ले आया डीएल का। हम ले आएंगे अपना टेराकियन और मुझे लग रहा है कि अपोनेंट के पास टेराकियन का भी रिस्पॉन्स नहीं है, इसी वजह से ओके फायर टाइप है कोई, थ्रो करेंगे हम sacred sword, okay ground type है जी, थ्रो करेंगे सेक्रेड स्वॉर्ड से न्यूट्रल डैमेज देंगे। यहाँ पर मड शॉट हमें सुपर इफेक्टिव डैमेज दे रहे हैं। अपोनेंट शायद ड्रैगन टेल रन करता है, मुझे पता नहीं चल रहा कौन सा फास्ट मूव है। ओके मड शॉट ही है। यहाँ पर हम नो शील्ड कर देंगे इस मूव को और फार्म करने की कोशिश करेंगे अपने रेशिरैम से, और उसके बाद हम शील्ड कर लेंगे इस मूव को क्योंकि प्रेसिपिस ब्लेड वन शॉट कर देगा, और उसके बाद हम कोशिश करेंगे कि फास्ट मूव डाउन कर दे इस डीएलगा को, जो कि बहुत ही मुश्किल लग रहा है, लेकिन हमने कर दिया। मुझे लगा कि हम नहीं कर पाएंगे और फास्ट मूव डाउन कर दिया गिरेटिना को। जीजीज टू द अपोनेंट और देखते हैं कैसी विंस गई। तो ये था फोर फाइव एक सेट फोर वन विंस के साथ। तो अपोन यहाँ पर द ब्लैक लीफ भी पहुँच गए ट्वेंटी एट समथिंग इलो पर। Thanks everyone for watching, मिलते हैं अगले वीडियो में।